हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंसीधर, RND Digital में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हमारे इस फेसबुक एड सीरीज में आज मैं आपको बताने वाला हूं Facebook Ad creatives के बारे में। आपने बिल्कुल सही सुना फ्रेंड्स, जब हम फेसबुक में एड रन करते हैं, हमारा ऑब्जेक्टिव्स जो भी हो वहां पे हम अलग-अलग क्रिएटिव्स यूज करते हैं। जैसे कभी-कभी हम सिंगल इमेज यूज करते हैं, कभी करोजल इमेज यूज करते हैं, कभी वीडियो फॉर्मेट भी यूज करते हैं। लेकिन आपको फ्रेंड्स पता है कि फेसबुक का जो प्लेसमेंट नेटवर्क है वो डिफरेंट है। जैसे कि फेसबुक फीड हो गया, इंस्टाग्राम रील हो गया, मार्केट प्लेस हो गया, इस टाइप के बहुत सारे हैं। अभी आप अगर क्रिएटिव्स जो आप यूज करेंगे फेसबुक में, उसके पीछे प्रॉपर साइंस है, मतलब उसका, अ, एमबी क्या होना चाहिए, उसका रेजोल्यूशन क्या होना चाहिए, उसका साइज क्या होना चाहिए, कौन से प्लेटफॉर्म पे किस टाइप के, अ, क्रिएटिव्स यूज होते हैं, ये पूरे डिटेल्स है। इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि फेसबुक का जो एड है वो पूरे के पूरे आपके क्रिएटिव्स के बेसिस पे ही चलता है। यानी अगर आपका क्रिएटिव्स बढ़िया है या फिर जो फेसबुक का रिक्वायरमेंट है डिफरेंट प्लेटफॉर्म के लिए, आपने वैसा ही क्रिएटिव्स आपने यूज़ किया है, तो आपका जो एड है, आपका जो कैंपेन है, उसका ऑब्जेक्टिव जो है डेफिनेटली पूरा होता है। यहाँ पे being a new digital marketer या फेसबुक मार्केटर, इसको ये समझने में गलती हो जाता है। हम कोई भी फोटोग्राफ्स उठा के डाल देते हैं, हमको नहीं पता होता है कि वो फोटोग्राफ्स का रेजोल्यूशन क्या है, उसका उसमें कितने टेक्स्ट लिखना चाहिए, वो सारे डिटेल्स हमें नहीं पता होता है। सो फ्रेंड्स, एक कंप्लीटली साइंस पे बेस्ड है, यानी फेसबुक का कुछ गाइडलाइंस है जो आपको फॉलो करना पड़ेगा, तभी जाके आपका जो भी कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स होगा वो अच्छे से पूरा हो सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि फेसबुक का जो क्रिएटिव्स का जो फॉर्मेट है वो क्या-क्या है और उसका टेक्निकल रिक्वायरमेंट क्या-क्या है, एकदम इन डिटेल्स में बताने वाला हूं। आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है फ्रेंड्स। अगर एंड में आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट्स जरूर करना। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है और हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पे इस टाइप के टेक्निकल वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैं ऑलरेडी मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे हूँ। यहाँ पे आपको आपके एड मैनेजर पे आ जाना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं मेरे एड मैनेजर पे हूँ। एक रैंडमली हम क्रिएट कैंपेन पे क्लिक करते हैं। देखिए क्रिएट कैंपेन पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कोई भी एक रैंडमली एक ऑब्जेक्टिव सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे एग्जांपल अवेयरनेस वाले ऑब्जेक्टिव हमने सिलेक्ट कर लिया, करके इसको हम कंटिन्यू करते हैं। जैसे ही कंटिन्यू करते हैं आपको यहाँ देखने मिलता है तीन जो डिफरेंट लेवल। सो यहाँ पे कैंपेन्स में जो आपका क्रिएटिव्स आप डालते हैं, यहाँ पे ये आड़ वाले जो सबसे लास्ट वाले जो लेवल है वहां पे आप आपका क्रिएटिव्स डालते हैं। तो यहाँ पे आड़ वाले लेवल पे हम करते हैं क्लिक। यहाँ पे आड़ वाले लेवल पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे जाना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे जाना है। देखिए यहाँ पे जैसे स्क्रॉल डाउन करके हम नीचे आए, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आड़ का फॉर्मेट यहाँ पे लिखा हुआ है, चूज your, मतलब यहाँ पे आपको आड़ का फॉर्मेट लिखा हुआ है।
यहाँ पे तीन फॉर्मेट यहाँ पे दिया हुआ है फेसबुक में। तीन फॉर्मेट मतलब फेसबुक खुद बता रहा है कि आपको सिंगल इमेज आप यूज करना चाहते हैं या वीडियो आप यूज करना चाहते हैं, आप क्रोजल यूज करना चाहते हैं या फिर आप कलेक्शंस यूज करना चाहते हैं। तो सिंगल इमेज और वीडियो बहुत ज्यादा यूज होता है एड में। क्रोजल का इंपॉर्टेंस भी बहुत ज्यादा है, यानी आप एक साथ दस इमेज भी आप यूज कर सकते हैं, इमेज और वीडियो भी आप यूज कर सकते हैं। और कलेक्शन का मतलब अगर आपका ई कॉमर्स है या ई कॉमर्स रिलेटेड चीजें हैं, सो आप यहाँ पे कलेक्शन यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख, देख सकते हैं, यहाँ पे एडवांस प्रीव्यू करके भी आप चेक कर सकते हैं। मैं एडवांस प्रीव्यू पे क्लिक किया, जैसे ही मैं एडवांस प्रीव्यू पे क्लिक किया, यहाँ आप देख सकते हैं अलग-अलग, यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, अलग-अलग प्लेसमेंट है। जैसे कि यहाँ पे फेसबुक फीड है तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि फेसबुक फीड में ये कैसे दिखेगा। यहाँ पे इंस्टाग्राम फीड है, देखिए इंस्टाग्राम फीड पे कैसे दिख रहा है। यहाँ पे मार्केट प्लेस है तो मार्केट प्लेस में कैसे दिख रहा है। थोड़ा सा आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा जो दूसरे दूसरे जगह है कहाँ पे कैसे दिखेगा। ये एक्सप्लोर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टोरीज एंड रील पे कैसे दिखेगा। तो ये यहाँ पे आप इस तरीके से आप देख सकते हैं आपका क्रिएटिव्स कहाँ कैसे दिखेगा। सो एक ही प्लेसमेंट नहीं है, इसके लिए ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये था फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने देखे कि हमारा जो क्रिएटिव्स है वो कहाँ कैसे दिखेगा। सो यहाँ पे आपको सबसे पहले डिसाइड करना होगा कि आप सिंगल इमेज में जाने वाले हैं या सिंगल वीडियो आप यूज करने वाले हैं या करोशल आपने यूज करने वाले हैं। अगर ई कॉमर्स है तो कलेक्शन वाले में आपको जाना है। तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ दिखाई देगा प्राइमरी टेक्स्ट ऐड करने का ऑप्शन है। और यहाँ पे आप मान लीजिए कि मैं करोजल सिलेक्ट करता हूँ। करोजल सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं नीचे जो है ये आड कार्ड्स में अगर हम सिलेक्ट करते हैं तो आड इमेज का ऑप्शन से या आड वीडियो कार्ड्स का ऑप्शन से। तो यहाँ पे इस तरीके से ये अपलोड किया जाता है और ये टेक्स्ट वगैरह की ऐड करना है, हालांकि ये वीडियो का टॉपिक नहीं है। अभी मैं आपको दो आर्टिकल्स में आपको दिखाना चाहता हूँ जो खुद का फेसबुक का ही आर्टिकल्स है। ये देखिए, ये फेसबुक का ही आर्टिकल्स है। यहाँ पे ये वाले जो है ना, इसको आप कॉपी कर लेना, मैं मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये है Facebook dot com slash business slash ads guide, तो इसको आप कॉपी कर लीजिएगा। ये फेसबुक का ही गाइडलाइंस है। यहाँ पे मैं आपको बताऊं, ये देखिए फेसबुक खुद बता रहा है कि आपका जो एड में जो आप क्रिएटिव्स यूज करते हैं उस क्रिएटिव्स का क्या टेक्निकलिटी है, उसका क्या स्पेसिफिकेशन चाहिए, उसके लिए फेसबुक गाइड करता है। तो यहाँ पे इन डिटेल्स में लिखा हुआ है। तो एक एग्जांपल हम लेते हैं, जैसे कि हम एड्स में इमेज यूज करते हैं। हमने यहाँ देखे ना, हमने एड्स पे यहाँ पे सिंगल इमेज, जैसे कि हमने एड्स में इमेज यूज करते हैं या फिर कुछ एड्स में हम वीडियो यूज करते हैं। आपने यहाँ पे देखा ना, इमेज या वीडियो है। सो, कुछ एड्स में हम क्राउजल यूज करते हैं और यहाँ पे आपने देखा कुछ एड्स में यहाँ पे क्राउजल है और कुछ एड्स में ये कलेक्शन वाले हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे मैं आपको क्लिक करके दिखाऊंगा, यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे, एग्जाम्पल हम इमेज वाले पे क्लिक करके रखे हैं, तो इमेज वाले पे क्लिक करके यहाँ पे आप चूज प्लेसमेंट देखिए, चूज प्लेसमेंट लिखा हुआ है, यहाँ पे नीचे आप क्लिक कर सकते हैं। चूज प्लेसमेंट पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने टाइप के प्लेसमेंट है, जैसे कि फेसबुक इंस्टेंट आर्टिकल्स है या फेसबुक इंस्ट्रीम वीडियो है, फेसबुक वीडियो फीड्स है, तो इतने टाइप के प्लेसमेंट है। आप किसी भी प्लेसमेंट को सिलेक्ट कर लीजिए। एक एग्जांपल रैंडमली हम लेते हैं, से इंस्टाग्राम फीड हमने यहाँ पे सिलेक्ट किए। जैसे ही इंस्टाग्राम फीड यहाँ पे हमने सिलेक्ट किए, यहाँ पे सबसे पहले दिखा दिया कि इंस्टाग्राम फीड पे आपका जो क्रिएटिव से कैसे दिखने वाला है, और यहाँ पे उसके पूरे टेक्निकल डिटेल यहाँ पे दे दिया कि आपका डिजाइन रिकमेंडेशन क्या है, आपका इमेज टाइप क्या होना चाहिए, इमेज का रेशियो क्या होना चाहिए, इमेज का रेजोल्यूशन क्या होना चाहिए, और टेक्स्ट रिकमेंडेशन भी दे दिया कि आपका प्राइमरी टेक्स्ट कितने कैरेक्टर्स के होना चाहिए, हेडलाइंस कैसे होना चाहिए, मैक्सिमम नंबर ऑफ हैशटैग आप कितना यूज कर सकते हैं, टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स भी यहाँ पे बता दिया कि मैक्सिमम फाइल साइज आपका कितना होना चाहिए, मैक्सिमम विड्थ कितना होना चाहिए, एस्पेक्ट रेशियो क्या होना चाहिए। तो ये सारे के सारे डिटेल्स बता दिया। और यहाँ पे भी आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि इंस्टाग्राम फीड पे आपका ये कैसे दिखेगा। नीचे और भी ऑप्शन है, यहाँ पे आप कैंपेन ऑब्जेक्टिव सिलेक्ट कर सकते हैं, ये सब आप क्लिक करके आप देख सकते हैं। अभी एग्जाम्पल एक दूसरा हम सिलेक्ट करते हैं, से एग्जाम्पल यहाँ पे फेसबुक मार्केट प्लेस हम प्लेसमेंट सिलेक्ट कर लेते हैं। तो जैसे ही फेसबुक मार्केट प्लेस हमने सिलेक्ट किया, आप यहाँ देख सकते हैं फेसबुक मार्केट प्लेस में इसका इमेज कैसे दिखेगा वो चेंज हो गया। और यहाँ पे देखिए फेसबुक मार्केट प्लेस के बारे में भी डिटेल्स में लिखा हुआ है, उसका डिजाइन रिकमेंडेशन लिखा हुआ है, टेक्निकल रिकमेंडेशन लिखा हुआ है, टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स लिखा हुआ है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप एक हर एक प्लेसमेंट पे आप जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ इंस्टाग्राम स्टोरीज दिखा रहा हूँ, देखिए इंस्टाग्राम स्टोरीज पे आपका क्रिएटिव्स कैसे दिखता है, और इंस्टाग्राम स्टोरीज के लिए यहाँ पे अगेन उसका पूरा डिजाइन रिकमेंडेशन, टेक्निकल रिकमेंडेशन यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। सो ये था फ्रेंड्स इमेज अगर आप यूज करते हैं। अगर मान लीजिए कि हम वीडियो यूज करते हैं तो यहाँ पे आप वीडियो पे क्लिक करिए। जैसे ही आप वीडियो पे क्लिक करेंगे, देखिए हमने ये वीडियो पे क्लिक किए, जैसे आप वीडियो पे क्लिक किए यहाँ पे अगेन सेम चीज है, यहाँ पे वीडियो का भी डिफरेंट डिफरेंट प्लेसमेंट होता है। आप यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे देखिए डिफरेंट डिफरेंट प्लेसमेंट है। सिमिलरली हम यहाँ पे इंस्टाग्राम फीड को सिलेक्ट करते हैं। देखिए मैंने जैसे ही इंस्टाग्राम फीड को मैंने सिलेक्ट किया तो यहाँ पे एक डेमो वीडियो यहाँ पे दिखाई दे रहा है और वीडियो का डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है कि वीडियो का जो फाइल टाइप है वो क्या होना चाहिए। देखिए file type M P four, M O V और जी I F होना चाहिए, और वीडियो का रेशियो क्या होना चाहिए, वीडियो का रेजोल्यूशन क्या होना चाहिए, वीडियो का कैप्शंस के बारे में लिखा हुआ है, वीडियो साउंड के बारे में लिखा हुआ है, टेक्स्ट रिकमेंडेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे वीडियो का पूरा का पूरा डिटेल्स लिखा हुआ है, डिजाइन रिकमेंडेशन से लेकर टेक्स्ट रिकमेंडेशन और टेक्निकल रिक्वायरमेंट पूरा लिखा हुआ है। सिमिलरली यहाँ पे आप क्लिक करके अलग-अलग जो प्लेसमेंट है उस प्लेसमेंट पे आप देख सकते हैं। एक एग्जांपल लेते हैं, फेसबुक ग्रुप फीड का एग्जांपल लेते हैं। देखिए फेसबुक ग्रुप फीड्स में आपका वीडियो कैसे दिखेगा और यहाँ पे उसका अगेन पूरे के पूरे रिक्वायरमेंट्स लिखा हुआ है।
अब चलते हैं फ्रेंड्स करोजल पे। अब यहाँ पे करोजल पे क्लिक करते हैं। जैसे ही हमने करोजल पे क्लिक किए, यहाँ आप देख सकते हैं, ये देखिए आर्ट जो है, आर्ट का जो क्रिएटिव जो है वो करोजल फॉर्मेट में यहाँ पे दिखने लगा है। तो यहाँ पे आप अगेन आपका अलग अलग टाइप का आप प्लेसमेंट सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए जैसे कि फेसबुक रील एग्जाम्पल हम सिलेक्ट करते हैं, तो फेसबुक रील्स में ये कैसे दिखेगा, सो फेसबुक रील्स में कैसे दिखेगा। और सिमिलरली आप यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे इंस्टाग्राम फीड्स को सिलेक्ट करते हैं, तो इंस्टाग्राम फीड्स पे आपका कैसे दिखेगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो लेफ्ट साइड पे आप उसका पूरा का पूरा जो रिकमेंडेशन से, डिजाइन से लेकर टेक्स्ट रिकमेंडेशन से लेकर टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे आप गो थ्रू कर सकते हैं। सिमिलरली कलेक्शंस पे अगर हम जाते हैं, अगर आपका ई कॉमर्स रिलेटेड प्रोडक्ट्स है और या फिर आप ई कॉमर्स है, तो यहाँ पे आप कलेक्शंस वाले पे आप क्लिक कर सकते हैं। कलेक्शन में भी सेम तरीका है, देखिए कलेक्शन का आर्ट, ई कॉमर्स का आर्ट कैसे दिख रहे हैं, अलग अलग प्लेसमेंट पे कैसे दिखेंगे, और उसका टेक्निकल प्लेसमेंट जो है, टेक्निकल रिक्वायरमेंट, डिजाइन रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे आपको गो थ्रू करना है। सो फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यूआरएल है जो फेसबुक का ही है, आप इसको प्लीज कॉपी कर लेना और प्लीज गो थ्रू करना। अगर आप न्यू डिजिटल मार्केटर हो, न्यूली आप फेसबुक मार्केटिंग कर रहे हो, तो इसके लिए ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हाँ, ये आप एक दो पांच बार दस बार आप गो थ्रू करोगे तो आप यूज टू हो जाओगे और आपको एवरी टाइम आपको गो थ्रू नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि मैं अभी आर्ट रन करता हूँ तो मुझे ये गो थ्रू करना नहीं पड़ता है, क्योंकि हम काफी सालों से आर्ट रन कर रहे हैं। लेकिन अगर आप न्यूली आर्ट रन कर रहे हैं तो इसके लिए आपको ये डेफिनेटली जो है ये आपको देखना पड़ेगा, इसको लर्न करना पड़ेगा। अभी यहाँ पे मैं और एक यूआरएल्स आपको दिखाने वाला हूँ। ये देखिए, ये वाले यूआरएल्स को भी आप कॉपी कर लेना। ये यूआरएल्स है Facebook dot com slash business slash ads slash ad format. ये देखिए, इसको मैंने हाईलाइट किया, इसको आप कॉपी कर लेना। अगेन इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे फेसबुक से आपको बहुत सारे आइडियाज मिल सकते हैं, बहुत सारे इंस्पिरेशन मिल सकते हैं। उसके बेसिस पे आप आपका आर्ट प्लान कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये सारे डिटेल्स में लिखा हुआ है। यहाँ देखिए, जैसे कि हमने फोटो वाले एड्स हम रन करते हैं, तो यहाँ पे फोटो वाले एड्स रन जब करते हैं, इसको मैं ओपन इन न्यू टैब कर लेता हूँ, है ना। और यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो वाले एड्स है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टोरेज वाले एड्स है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेंजर वाले एड्स है, यहाँ आप देख सकते हैं क्राउजल वाले एड है। तो इसको मैं ओपन इन न्यू टैब करके देख लेते हैं। सो यहाँ पे आपको क्या इंस्पिरेशन मिलेगा आप देख सकते हैं। सो, पहले फोटो वाले जो एड्स पे हम क्लिक किए हैं उसको चेक करते हैं। यहाँ पे देखिए, एक चीज आप सबसे पहले देखिए कि फोटो आपका कितना क्लियर है, कितना बढ़िया रिजोल्यूशन दिख रहा है, और उस फोटो में आपका प्राइमरी टेक्स्ट कैसे होना चाहिए, आपका हेडलाइंस कैसे होना चाहिए, कॉल टू एक्शन कैसे होना चाहिए, यहाँ पे एक आइडिया आपको मिल गया। सिमिलरली यहाँ पे वो कुछ आपको टिप्स भी दिया है। यहाँ पे देखिए क्या टिप्स दिया है, लिखा हुआ है so people using your product. यहाँ पे लोग आपका प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं उसका एक आइडिया है, मतलब आपका कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जो लोग यूज करते हैं तो उसका भी इस टाइप का आप दे सकते हैं। Remember less text is more, तो ये मतलब आपको कम से कम टेक्स्ट लिखना है जिसमें लोगों को ज्यादा समझ आए। और यहाँ पे देखिए have a single focal point, तो मतलब आपको सिंगल फोकल पॉइंट पे ध्यान देना है। यहाँ पे देखिए क्या इसने दिया है, मेंटेन विजुअल कंसिस्टेंसी ये बताया हुआ है, यूज हाई रिजोल्यूशन इमेज ये बताया हुआ है और एक, एक एग्जांपल दिया है। एक्सपेरिमेंट विथ न्यू विजुअल्स, आपको हमेशा न्यू विजुअल्स के साथ एक्सपेरिमेंट करना है। तो यहाँ पे आपको ऐसे बहुत सारे न्यू आइडियाज मिल जाएंगे, इस पे आप क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं। सो कोई भी आर्ट फॉर्मेट का, अभी यहाँ पे हम जाते हैं करोजल्स का। यहाँ पे देखिए करोजल्स का अगर हम आर्ट पे आए तो यहाँ पे दिखाई देने लगता है। देखिए करोजल्स आर्ट फॉर्मेट ऐसे दिखता है। इसमें आपका प्राइमरी टेक्स्ट कैसे लिखना चाहिए, प्राइमरी टेक्स्ट पे आपको क्या हाईलाइट करना चाहिए, आपका इमेज कैसे दिखना है, इमेज के नीचे आप अगर हेडलाइंस आप लिखते हैं तो वो कैसे दिखना है। इसके साथ साथ यहाँ पे पूरे डिटेल्स यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे मतलब कुछ इसने सजेस्ट किया है वो भी लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स ये जो दो लिंक मैंने बोला है, ये आपका क्रिएटिव्स का जो फॉर्मेट है, ये वाला लिंक्स, इसको आप जरूर गो थ्रू करिए। एक दो बार पांच बार आप गो थ्रू करिए, मेरा रिक्वेस्ट है। इसके बगैर आपका फेसबुक का आर्ट सक्सेस नहीं होगा, क्योंकि करो क्योंकि जो इमेज है उसी के थ्रू में ही लोग आपके आर्ट्स पे क्लिक करते हैं, या आपने जो भी सीटीए आपने रखा होगा उस सीटीए पे वो एक्शंस लेते हैं। और ये जो है मैंने आपको जो ये दो जो मैंने लिंक बताया, इस दो लिंक को आप गो थ्रू करिए। इसमें और एक चीज मैं आपको शेयर करने वाला हूं फ्रेंड्स, मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन से। ये तो मैंने दो फेसबुक का आपको लिंक बताया जो सबसे बेहतरीन है। इसके अलावा आप थोड़ा सा गूगल करने का अगर आप कष्ट करेंगे तो गूगल में भी बहुत सारे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे फेसबुक आर्ट क्रिएटिव्स के बारे में, उसके फॉर्मेट्स के बारे में। आप गूगल में भी आप गो थ्रू करिए तो आपको और थोड़ा सा आइडिया मिलेगा। लेकिन फेसबुक का जो लिंक है ये सबसे बेहतरीन है। सो फ्रेंड्स इसको आप बिल्कुल भी मतलब आ, ये नहीं करना, लाइटली मत लेना, क्योंकि क्रिएटिव्स अगर आपका आप अपने मर्जी से आप कुछ भी क्रिएटिव्स डाल दिए तो आपका आर्ट सक्सेस नहीं होगा और आपको नहीं समझ आएगा। बीइंग ए न्यू मार्केटर आपको लगेगा कि क्या गलती हो रहा है। सो, इसके लिए इन डिटेल्स में आपके लिए वीडियो लाया। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। अगर आप यहाँ तक मेरे वीडियो देख रहे हैं और आप हमारे चैनल पे न्यू है, अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, मेरा रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे सिर्फ हम technical video digital media marketing के लिए लाते रहते हैं। चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much friends, thank you for watching, have a good day friends.